खुबसूरत साली को जब जीजा से हुआ प्यार उसके बाद हाथ पैर काट कर किये अलग और टुकडे टुकडे करने के बाद डैड बोडी को बाहर जाकर जमीन में गाड दिया दोस्तो आकर ऐसा क्या हुआ इस गटना की पूरी सचा जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा नमस्कार मैं हूँ सुदेश कुमार और तिरची बात परवल चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो यह गटना है मद्य प्रदेश के खंडाल जले की मद्य प्रदेश के खंडाल जले में साधना नाम की एक लड़की रहा करती थी जिसकी उमरती 24 साल और आज से 3 साल पहले उसकी साधी हो जाती है लेकिन दोस्तो उसका पती सरा भी होता है और साधना के घर में उसके मम्मी पापा उसकी छोटी बेहन रहा करती है और अब उसको दो साल की लड़की भी है समय गुजर रहा होता है उसका पती सराप पी कर आया करता है और उससे जगड़ा किया करता है दोस्तों दोसार गुजरने के बाद उसकी छोटी बेहन की साधी भी उसी गाव में हो जाती है उसके पडोस में ही अब उसकी छोटी बेहन भी दुलन बनकर उसी के पडोस में आ जाती है और अब साधना और उसके पती के बीच में जब जगडा हुआ करता है तो उसकी छोटी बेहन का पती उनके बीच में बीचवचाव करवाने के लिए आ जाया करता है यानि कि उसका जीजा आ जाया करता है उसका जीजा उसके सर पर हाथ पेरता है और कहता है चिंता मत करो हम तुम्हारे साथ है दोस्तो इसी तरह से अब उनके बीच में जब जगरा होता है तो उसका जीजा वहाँ पर आया करता है और अब उसको जीजा से प्यार होने लगा है वह अपने सरावी पती को छोड़ना चाहती है दोस्तो अब वह जीजा को प्रपोज कर देती है और जीजा उसकी बात मान जाता है दोनों के बीच में प्रेम संबंद बनने लगते हैं और दोनों अपने प्यार को परवान चुप चुप के चरहने लगते हैं कुछ समय गुजरने के बाद साधना के पती को पता लग जाता है कि उसकी पत्नी अपने जीजा के साथ संबंदों में है दोस्तो वह अब अपनी पत्नी से लगाई जगरा करने लगता है बुरी तरह से उनके बीच में कलेस होने लगता है अब जो साधना होती है वे अपने प्रेमी जीजा से बात करती है कि इसको रास्ते से हटाना पड़ेगा और इस तरह से इसको मारेंगे कि हमारे उपर कोई आरोप नहीं आएगा और फिर उसके बाद मैं तुम्हारे साथ अपनी जिन्दगी गुजारती रहूंगी मजी से दोस्तो साधना का जीजा मान जाता है और फिर एक दन साम को जब रात को सराप पी कर साधना का पती आता है तो वे सो रहा होता है तब ही वे फोन करके अपनी प्रेमी जीजा को बुला लेती है दरवाजा खोलती है और जीजा घर के अंदर प्रिवेश करता है जीजा घर के अं बहरा हुआ पड़ा था उसके बाद उसकी डेड़ बोडी को एक बैग में भर करके उसको नाले में फैंक दिया जाता पड़ोस में ही जो की पड़ोस में एक नाला होता है दोस्तों उसके बाद वह अपने घर आ जाते हैं और समझते हैं कि अब किसी को कुछ भी पता नहीं चल बया कर देती है कि मैं अपने जीजा से प्यार करती हूँ और यह सराप पी कराया करता था इसको मैंने रास्ते से हटा दिया दोस्तों पुलिस उसके उपर केज़ दल्ज करती है उसको जेल में भेज देती है और फिर उनके उपर मुकदमत चलाया जाता है तो आप क्या कहना चाहते हो ऐसी प्रेम कहानी के बारे में क्या साधना सही कर रही थी कि उसका पती जो था वह सराबी था इसलिए उसने दूसरा अपना पती के रूप में एक जो जीजा था उसको चुल लिया था या फिर उसका पती सही कर रहा था या फिर उसका जीजा सही कर रहा था कौन सहीता कौन गलत था आप अपनी राय कमेंट बोक्स में लिख सकते हैं लोगों को साथ सेयर कर सकते हैं दोस्तो ऐसी घटनाओं को उपर मैं वीडियो जुना का ले कर आता हूं जिनको बड़ा मीडिया नहीं दिखाता है उनको मैं आपके समक्स ले कर आता हूं जिससे की यहां से कुछ सीख मिले और हम अपने जीवन में ऐसी वैसी गलती ना करें दोस्तो हमारा दूसरा चैनल भी है जिसका नाम है तिरची बात ब्रज और वहाँ पर हम ब्रज छेतर के सभी दार्षनिक स्थलों के दर्सन करवाते हैं जो की बहुती मनोरम बहुती अच्छे होते हैं और वहां के बारे में पूरी जानकारी भी हो आपको प्रवाइड करवाते हैं तो हमारे उस चैनल पर जाएं तिरची बात ब्रज पर वहाँ पर हमारे चोटे भाई जीतंदर सौरौत आपके लिए वीडियो लेकर आते हैं और बहुत ये अच्छी जानकारी वो देते हैं अगर आपको हमारे चैनल पर जाना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उस चैनल का लिंक मैंने दिया हुआ है उस लिंक पर किलिक करें और चैनल पर जाएं और ब्रज छेत्रों के दर्सन करें दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जल्दी फिर से लेकर आऊंगा किसी सची घतना के उपर तब तक आप खुश रहें सावधान रहें रिस्तों की हमियत को समझें जय हिंद जय भारत